आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एकदम मार्केट जैसी कस्टर्ड आइसक्रीम की रेसिपी। ये दो से तीन चीज़ों में बनके तैयार हो जाती है और खाने में बेहद ही स्वादिष्ट लगती है। आप इसे जब चाहें तब बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि इसे यमी सी आइसक्रीम को कैसे बनाते हैं। Custard आइसक्रीम बनाने के लिए इधर मैंने कढ़ाई में आधा लीटर फुल क्रीम दूध को गर्म होने के लिए रखा है। आइसक्रीम बनाने के लिए हमें फुल क्रीम दूध का ही इस्तेमाल करना होता है। बेहतर हो आप कच्चे दूध का इस्तेमाल करें, यानी कि दूध है वो पहले से गर्म ना हो। उस दूध का इस्तेमाल करने से आपकी आइसक्रीम एकदम मार्केट जैसी आइसक्रीम बनके तैयार होगी। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। तो यहाँ पर चीनी मैंने वन थर्ड कप ली है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप चीनी ज़्यादा ही इस्तेमाल करें, क्योंकि जब आइसक्रीम जमती है बाद कम मीठी हो जाती है। तो अब मैंने इधर ले ली है कटोरी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो बड़े चम्मच कस्टर्ड। यहाँ पर मैंने वनीला कस्टर्ड लिया है, ये आसानी से मार्केट में मिल जाता है। फिर इसमें वन फोर्थ कप दूध ऐड कर दूँगी। यहाँ पर जो दूध मैंने लिया है वो रूम टेम्परेचर पर है। अच्छे से इसे मिक्स कर लूँगी, इसमें किसी भी तरह की गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। तो यहाँ पर कस्टर्ड का दूध है तैयार हो चुका है। अब इधर हमारी चीनी है वो भी अच्छे से घुल चुकी है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी कस्टर्ड वाला दूध। तो यहाँ जब हम कस्टर्ड वाला दूध इसमें ऐड करेंगे तो इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से मिक्स करने से जब हम इसे ऐड करते हैं तो जो भी कस्टर्ड है वो अच्छे से दूध में मिक्स हो जाता है। और जैसे ही हम कस्टर्ड इसमें ऐड करेंगे अच्छे से इसे दूध में मिक्स करने लगेंगे, नहीं तो जो कस्टर्ड है वो तले में चिपक जाएगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर हमें फ्लेम को मीडियम टू हाई रखना है और इसी तरीके से लगातार चलाते हुए इसे पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। तो गाइस कस्टर्ड आइसक्रीम खाने में बेहद ही स्वादिष्ट लगती है, तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप और भी आइसक्रीम की रेसिपी देखना चाहते हैं तो मैं उन सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहाँ से जाके उन्हें एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से पका के ले लिया है और आप देख सकते हैं ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और अच्छे से पक चुका है। कस्टर्ड को पकाना काफ़ी ज़रूरी होता है, तो मैंने यहाँ पर इसे टोटल पाँच मिनट के लिए पकाया है। अब हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने कस्टर्ड को रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा करके ले लिया है। अब आप चाहें तो इसे 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दीजिए या फिर फ्रीज़ में। अब मैंने इधर एक मिक्सिंग बोल ले लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी आधा कप व्हिपिंग क्रीम। यहाँ पर हमें व्हिपिंग क्रीम जो लेनी है वो एकदम चिल्ड होनी चाहिए, यानी कि फ्रीज़र से निकली हुई होनी चाहिए। अब हम इसे व्हिप करेंगे पाँच से छः मिनट के लिए। आप चाहें तो इसे हैंड ब्लेंडर से भी व्हिप कर सकते हैं या फिर चम्मच से, लेकिन उससे ब्लेंड करने में इसे काफ़ी सारा समय लगता है, यानी कि बीस से पच्चीस मिनट लग जाते हैं। और अगर आप इसे इलेक्ट्रिक बीटर से व्हिप करते हैं तो ये पाँच से छः मिनट के अंदर व्हिप हो जाती है। और अगर आपके पास ये व्हिपिंग क्रीम नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर अमूल फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं इसे बनाने के लिए। तो बस इसी तरीके से हम इसे व्हिप कर लेंगे। और गाइज मैं आपको बता दूं, जो मैंने व्हिपिंग क्रीम ली है वो ऑलरेडी काफ़ी मीठी है, इसीलिए जब मैंने कस्टर्ड बनाया तो उसमें चीनी का इस्तेमाल कम किया था। तो यहाँ पर मैंने इसे व्हिप करके ले लिया, आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी अच्छे स्टिपिक्स बन रहे हैं। तो अब हम इसे व्हिप नहीं करेंगे। अब मैं इसमें कस्टर्ड ऐड कर दूँगी जो मैंने बना के तैयार किया है।
और कस्टर्ड ऐड करने के बाद इसे अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने कस्टर्ड को क्रीम में अच्छे से मिक्स करके ले लिया है। अब मैं इसको एकदम मार्केट जैसा बनाने के लिए इसमें ऐड कर रही हूँ दो से तीन ड्रॉप येलो कलर। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन ये ऐड करने से हमारी आइसक्रीम एकदम मार्केट जैसी बनती है। तो इसे भी ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Custard आइसक्रीम का पेस्ट है तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना क्रीमी और स्मूदी है ये। अब हम जिस कंटेनर में इसे जमाएंगे उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो गाइस आप देख सकते हैं इतने से पेस्ट में हमारा कंटेनर काफ़ी अच्छे से फुल हो गया है। अब हम इसे कवर कर देंगे और कवर करने के बाद पाँच से छः घंटे या फिर ओवरनाइट के लिए इसे जमने के लिए रख देंगे फ्रीज़र में। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने इसे ओवरनाइट जमा के लिया है। आप देख सकते हैं आइसक्रीम हमारी जम चुकी है। अब हम इसे फटाफट से सर्व कर लेंगे। तो सर्व करने के लिए मैं यहाँ पर स्कूबर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे चम्मच से भी सर्व कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कितनी क्रीमी और स्मूदी आइसक्रीम हमारी बनके तैयार हुई है। अब हम इसे फटाफट से गार्निशिंग कर देंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ी सी इसके ऊपर टूटी फूटी डाल रही हूँ और थोड़े से मेरे पास ड्राई फ्रूट हैं, पिस्ता और बादाम। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। तो आप देख सकते हैं कितनी क्रीमी और स्मूदी आइसक्रीम बनके तैयार हुई है। तो आप भी इसे बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। और ऐसी नई और यमी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नई और यमी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।